नमस्कार, सुप्रभात, स्वागत है आप सभी का। मैं हूँ प्रीति। आइए शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। बीएसएफ जवान के वीडियो पर गृह मंत्रालय ने पीएमओ को सौंपी रिपोर्ट, खराब खाने की शिकायत को किया खारिज। जवानों के लिए इकतीस जनवरी तक हेल्पलाइन सेवा। कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी के खिलाफ चुनाव आयोग पहुँची बीजेपी, धर्म के नाम पर वोट मांगने का आरोप, जनवेदना सम्मेलन में दिए बयान पर कार्रवाई की मांग। समाजवादी पार्टी के चुनाव चिन्ह पर फैसला सुरक्षित, साइकिल पर पाँच घंटे चुनाव आयोग में सुनवाई, दोनों पक्षों ने पेश की दलीलें। प्रधानमंत्री को समन नहीं कर सकती लोक लेखा समिति, अध्यक्ष के बयान को सदस्यों ने किया खारिज, कहा जवाब की बाध्यता नहीं। 10 मार्च से होंगी आईसीएसई की दसवीं और बारहवीं की परीक्षा, चुनाव के मद्देनजर तारीखों में बदलाव, 30 जनवरी से आईएससी की बारहवीं की परीक्षा। गृह मंत्रालय ने बीएसएफ जवान तेज बहादुर यादव की खराब खाने की शिकायत को खारिज कर दिया है। प्रधानमंत्री कार्यालय को भेजी गई रिपोर्ट में गृह मंत्रालय ने कहा कि अर्धसैनिक बलों के किसी भी पोस्ट पर राशन की कोई कमी नहीं है और नियमित रूप से गुणवत्ता जांच की जाती है। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि सीमा पर तैनात जवानों ने कभी खाने की शिकायत नहीं की। गृह मंत्रालय ने अर्धसैनिक बलों से जवानों की शिकायतों की जल्द सुनवाई करने को भी कहा है। पीटीआई के मुताबिक बलों से यह भी कहा गया है कि अगर कोई जवान शिकायत करता है तो वरिष्ठ अधिकारियों को उसे परेशान नहीं करना चाहिए। ई पत्रों के माध्यम से भी जवानों की शिकायत स्वीकार करने को कहा गया है। इस बीच बीएसएफ ने भी एक विशेष टेलीफोन आधारित हेल्पलाइन शुरू की है ताकि जवान 31 जनवरी तक गुप्त तरीके से अपनी शिकायतें दर्ज करा सकें। बीएसएफ के बाद सेना के एक जवान ने अधिकारियों पर आरोप लगाए हैं। वहीं सेना अध्यक्ष जनरल बिपिन रावत ने जवानों से कहा कि वो सीधे उन्हें अपनी परेशानी बताएँ। साथ ही हर कमांड में एक शिकायत पेटी रखने का निर्देश दिया है।
अर्धसैनिक बलों के जवानों के बाद अब सेना के एक जवान का वीडियो सामने आया है। इसमें अफसरों पर जूते साफ करवाने और घर के काम करवाने का आरोप लगाया गया है।
सबसे पहले भारतीय सेना के सभी जवानों के तरफ से श्रीमान जी को जय हिंद, जय भारत।
इस मुद्दे पर सेना प्रमुख जनरल Bipin Rawat ने कहा कि सेना में शिकायत के लिए बेहतर तंत्र मौजूद है और जवानों को सोशल मीडिया की जगह ऐसे मुद्दे सेना के भीतर ही उठाने चाहिए।
Excellent grievances redressal mechanism that exists in the army. We have a excellent grievances redressal mechanism that exists in the army. We would like that people come directly to us rather than resorting to coming to the social media or other means.
सेना प्रमुख ने हर कमांड पर शिकायत पेटी रखे जाने की बात कही और जवानों को अपनी शिकायत के लिए इसका इस्तेमाल करने की सलाह दी।
We will ensure that the identity of his name is not disclosed, because these will come in sealed envelopes into these boxes and directly to me in my office. We will then delete the name of the officer of the or the or the Jawan, whoever it may be, before any action is taken.
Video में लांस नायक यज्ञ प्रताप सिंह ने आरोप लगाया कि उसने प्रधानमंत्री, रक्षा मंत्री और गृह मंत्री को शिकायत भेजी थी, लेकिन शिकायत सुनने के बजाय अधिकारियों ने उसके खिलाफ ही जांच शुरू कर दी। इससे पहले अर्धसैनिक बल, बीएसएफ और सीआरपीएफ के जवानों ने सोशल मीडिया में वीडियो जारी कर उनके साथ हो रहे भेदभाव का मामला उठाया था।
जिसमें ना कुछ भी नहीं है, ना अचार है, ना सब्जी है, सिर्फ चाय खाना मैं आपको दिखाऊंगा कंटिन्यू दाल जो है इसके अंदर सिर्फ हल्दी और नमक होगा, उसके सिवा कुछ नहीं होगा।
Bureau report, Rajya Sabha TV.
की हालात भी दिखाऊंगा।
अब चुनाव से जुड़ी कुछ अहम खबरें। बीजेपी ने राहुल गांधी के भाषण के खिलाफ चुनाव आयोग में शिकायत की है। बीजेपी का कहना है कि राहुल ने कांग्रेस के चुनाव चिन्ह को धार्मिक प्रतीकों से जोड़कर धर्म के आधार पर वोट मांगे। बीजेपी का कहना है कि राहुल गांधी ने सुप्रीम कोर्ट के उस आदेश की अवहेलना की है जिसमें कहा गया था कि धर्म के आधार पर वोट नहीं मांगे जाने चाहिए। लखनऊ में बीजेपी प्रतिनिधिमंडल ने मुख्य चुनाव अधिकारी टी वेंकटेश से मुलाकात करके कांग्रेस उपाध्यक्ष और पार्टी के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की। बीजेपी ने चुनाव आयोग को राहुल गांधी के भाषण की सीडी भी सौंपी है। जनवेदना सम्मेलन में राहुल गांधी ने कांग्रेस के चुनाव चिन्ह हाथ की व्याख्या करते हुए सभी धर्मों का जिक्र किया था। समाजवादी पार्टी में जारी विवाद के मामले में चुनाव आयोग ने फैसला सुरक्षित रख लिया है। आयोग ने कल करीब पांच घंटे अखिलेश और मुलायम खेमे के वकीलों का पक्ष सुना। दोनों गुटों ने पार्टी के चुनाव चिन्ह साइकिल पर दावा पेश किया है। माना जा रहा है कि आयोग 17 जनवरी को इस मामले में अंतरिम आदेश दे सकता है।
समाजवादी पार्टी विवाद मामले में शुक्रवार को चुनाव आयोग ने सुनवाई की। मुलायम सिंह यादव और अखिलेश यादव दोनों खेमों ने खुद को असली समाजवादी पार्टी बताया। अखिलेश यादव गुट का दावा था कि अधिकतर विधायक मुख्यमंत्री के साथ हैं, इसलिए पार्टी का चुनाव चिन्ह साइकिल उन्हें ही मिलना चाहिए।
अब बहस तमाम मुद्दों पर हुई है, सभी मुद्दों पर बहस हुई है। पहले आने दीजिए, रिजल्ट पे देखेंगे।
सर खबर ये आ रही है कि नेताजी मार्गदर्शक बने रहेंगे, ऐसा कुछ है क्या?
हमारे संरक्षक नेताजी हैं।
That is Samajwadi Party led by Akhilesh Yadav. और दूसरी तरफ से मुलायम सिंह जी के वकील ने अपना पक्ष रखा कि ये सिंबल उनको मिलना चाहिए। और बहस के खत्म होने के बाद चुनाव आयोग ने कहा है कि हम जल्द से जल्द फैसला करेगा।
मुलायम सिंह यादव के खेमे ने पार्टी संविधान का हवाला देते हुए साइकिल पर हक जताया। साथ ही उन्होंने अखिलेश यादव की ओर से पेश किए गए हलफनामे की सत्यता पर भी सवाल उठाए।
यही कहते रहे कि स्प्लिट है। हाँ, हाँ। हमारा कहना था स्प्लिट नहीं है, हाँ, हाँ। चुनाव इनवैलिड है। हाँ, हाँ। अब वो खुद न्याय करेंगे, कुछ भी नहीं, हम दोनों पार्टी को सुना गया, कोर्ट ने कहा हम न्याय करेंगे और उन्होंने ऑर्डर रिजर्व कर लिया, दैट्स ऑल।
क्या सर क्या आप लोगों ने कहा है कि जो सर एफिडेविट्स के बारे में आप लोगों ने कहा है कि ये फर्जी है?
बिल्कुल फर्जी है।
चुनाव आयोग ने शुक्रवार को दोनों खेमों को अपना पक्ष रखने के लिए बुलाया था। इससे पहले आयोग ने अखिलेश यादव और मुलायम सिंह यादव को अपने समर्थक विधायकों, सांसदों और पार्टी नेताओं के हलफनामे जमा कराने को कहा था। अब इस मामले में अंतिम फैसला चुनाव आयोग को करना है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Samajwadi party में चल रहे घमासान के बीच पार्टी के वरिष्ठ नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री अशोक प्रधान की बीजेपी में वापसी हो गई है। उन्होंने कल दिल्ली में विधिवत पार्टी में शामिल होने का ऐलान किया। अशोक प्रधान का जनसंघ के जमाने से बीजेपी से जुड़ाव रहा है। वो बीजेपी के टिकट पर चार बार सांसद रहे। वाजपेयी सरकार में प्रधान दो बार केंद्रीय मंत्री भी बने। इसके बाद बुलंदशहर सीट से टिकट कटने और पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह के साथ विवाद के बाद अशोक प्रधान समाजवादी पार्टी में चले गए थे। पंजाब में तीसरे दिन इक्कीस उम्मीदवारों ने नामांकन पत्र दाखिल किए। इनमें आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता सुखपाल सिंह खेड़ा और शिरोमणि अकाली दल के नेता दर्शन सिंह समेत अलग अलग पार्टियों के कई आला नेता शामिल हैं। शुक्रवार को मिलाकर पंजाब में अब तक इक्यावन उम्मीदवारों ने नामांकन पत्र भरे हैं। प्रदेश में 18 जनवरी तक पर्चे भरे जा सकते हैं, जबकि 19 तारीख को पर्चों की जाँच होगी और 21 तारीख तक उम्मीदवार अपना नाम वापस ले सकते हैं। सभी 117 सीटों पर 4 फरवरी को मतदान होना है। पंजाब चुनाव के लिए तृणमूल कांग्रेस ने उम्मीदवारों की दूसरी सूची जारी कर दी है। दूसरी सूची में 10 उम्मीदवारों को टिकट दिया गया है। पार्टी का दावा है कि तीसरी सूची भी जल्द ही घोषित की जाएगी। असल में पंजाब में 18 जनवरी तक ही नामांकन भरने का वक्त है। ऐसे में तृणमूल कांग्रेस बाकी बचे उम्मीदवारों की सूची भी तैयार करने में जोर शोर से जुटी है। पंजाब में राजनीतिक खेमा बदलने का सिलसिला जारी है। इस मामले में प्रदेश में कांग्रेस को बड़ी कामयाबी मिली है। बीजेपी, शिरोमणि अकाली दल और आम आदमी पार्टी के कई नेताओं ने कांग्रेस का दामन थाम लिया है। इनमें बीजेपी के तजुर्बेदार नेता और पूर्व मंत्री सतपाल गोसाई भी शामिल हैं। गोसाई के साथ बीजेपी नेता गुरदीप सिंह नीतू ने भी कांग्रेस का हाथ थाम लिया। आम आदमी पार्टी की महिला इकाई की पूर्व अध्यक्ष मौर सिमरत कौर धालीवाल भी कांग्रेस में शामिल हो गई हैं। इसके बाद कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष कैप्टन अमरिंदर सिंह ने दावा किया कि पंजाब में कांग्रेस की लोकप्रियता और मजबूती के चलते दूसरी पार्टियों के नेता कांग्रेस में शामिल हो रहे हैं। इसके अलावा कांग्रेस ने 10 उम्मीदवारों की चौथी सूची भी जारी कर दी। कुल मिलाकर कांग्रेस अब तक 110 उम्मीदवारों की सूची जारी कर चुकी है।
वहीं गोवा में नामांकन के तीसरे दिन कुल आठ उम्मीदवारों ने नामांकन पत्र दाखिल किए। इनमें पाँच बीजेपी, दो आम आदमी पार्टी और एक निर्दलीय उम्मीदवारों ने नामांकन भरे हैं। पिछले तीन दिनों में कई आला नेताओं ने नामांकन भरे हैं। गोवा में 18 जनवरी तक नामांकन पत्र भरे जा सकते हैं। 19 जनवरी को नामांकन पत्रों की जाँच होगी और 21 तारीख तक उम्मीदवार नाम वापस ले सकते हैं। सभी 40 सीटों पर 4 फरवरी को मतदान होना है। गोवा में अगले महीने होने जा रहे विधानसभा चुनाव के लिए महाराष्ट्रवादी गोमांतक पार्टी ने शुक्रवार को 18 उम्मीदवारों की सूची जारी कर दी। लिस्ट में गोवा क्रिकेट एसोसिएशन के सचिव विनोद फाकड़े और बीजेपी और कांग्रेस छोड़कर आए कई उम्मीदवार शामिल हैं। एमजीपी ने पहली सूची में तीन मौजूदा और तीन पूर्व विधायकों के नाम शामिल किए हैं। हाल ही में एमजीपी ने राज्य की बीजेपी सरकार से समर्थन वापस लेकर गठबंधन तोड़ दिया था। इसके बाद पार्टी एमजीपी आरएसएस के बागी नेता सुभाष वेलिंगकर की अगुवाई वाले गोवा सुरक्षा मंच, जीएसएम और शिवसेना के गठबंधन में चुनाव लड़ रही है। ये गठबंधन 35 सीटों पर चुनाव लड़ेगा। पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव के मद्देनजर council for Indian school certificate examination यानी सीआईसीएसई ने दसवीं और बारहवीं परीक्षा की तारीखों में बदलाव किया है। आईसीएसई दसवीं की परीक्षाएँ 10 मार्च को अंग्रेजी के पेपर के साथ शुरू होंगी और 21 अप्रैल तक चलेंगी। वहीं बारहवीं की आईएससी की परीक्षाएँ 1 मार्च को शुरू होंगी और 26 अप्रैल को आखिरी पेपर होगा। बारहवीं के छात्रों के प्रैक्टिकल 30 जनवरी से शुरू होंगे और 8 फरवरी को समाप्त होंगे। इस साल ढाई लाख से ज्यादा छात्र छात्राएँ इस बोर्ड के तहत परीक्षा दे रहे हैं। खबरें जारी हैं।
बोंडा आदिवासियों से मिलने आज हम पहुँचे हैं उड़ीसा राज्य के मलकानगिरी जिले की बोंडा घाटी में। बोंडा आदिवासियों की शिक्षा, स्वास्थ्य और रोजगार के लिए जो काम किए जाने थे, क्या वो काम हुए? संविधान और कानून ने इनको जो हक दिए, क्या वो इन आदिवासियों को मिल पाए?
खादी और ग्रामोद्योग आयोग के कैलेंडर पर इस बार महात्मा गांधी की जगह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीर से विवाद खड़ा हो गया है। विपक्षी दलों ने इसके लिए माफी की मांग की है। खादी आयोग और बीजेपी ने इस कदम का बचाव किया है। पीटीआई के मुताबिक पीएमओ ने भी कहा है कि पहले भी इस तरह के कैलेंडर छापे गए हैं जिनमें महात्मा गांधी की तस्वीर नहीं है।
खादी और ग्रामोद्योग आयोग के इस कैलेंडर और डायरी ने नया विवाद शुरू कर दिया है। कैलेंडर पर चरखा चलाते राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की तस्वीर प्रकाशित करने की परंपरा है। इस बार बापू की जगह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की फोटो है। कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने इस कदम की आलोचना की है। विपक्षी दलों ने भी इस फैसले की निंदा की है।
परोक्ष रूप से कहा जा रहा है कि अरे ये तो पहले भी हुआ कई बार कि उन डायरियों कैलेंडरों में गांधी जी नहीं थे, कुछ वर्षों में बात सही है, लेकिन ये मूल बात नहीं है, मिथ्या प्रचार है, बरगलाने की प्रक्रिया है। उन सालों में कभी चरखा था, कभी आम आदमी था, कभी हल था, कुछ था, लेकिन प्रधानमंत्री उस वक्त के या राष्ट्रपति उस वक्त के नहीं आए थे उसमें।
आम लोगों का मानना यह है कि खादी की प्रेरणा महात्मा गांधी थे। उन्होंने ही उसके, उसको विकसित किया था और उनकी छवि या तस्वीर हटा देना या उनके जगह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ले आना हास्यपद बात है।
महात्मा गांधी के परिजनों ने भी इसे प्रचार पाने की कोशिश बताया है।
स्वतंत्रता संग्राम का एक हथियार भी था। आज एक महज फोटोग्राफिक प्रॉप बन गया है, उसके साथ तस्वीर निकालने के लिए वो इस्तेमाल किया जाता है और सिर्फ पोज करके तस्वीर बन निकालने से कोई खादी का पूजक नहीं बन सकता।
दूसरी ओर खादी आयोग के अध्यक्ष विनय कुमार सक्सेना ने ट्विटर पर लिखा कि कोई भी राष्ट्रपिता की जगह नहीं ले सकता, सिर्फ उनके विचारों पर चला जा सकता है। ये तस्वीर खादी के प्रति हमारी प्रतिबद्धता को दर्शाती है। साल 2005 में भी बिना बापू की तस्वीर वाले कैलेंडर छप चुके हैं।
महात्मा गांधी हमारे लिए पूज्य हैं और कोई सवाल ही नहीं खड़ा होता अन्य किसी को उनका स्थान लेने का, इसलिए इसके बारे में और मैं जानकारी कर लेता हूं, फिर बात करता हूं।
बीजेपी ने कहा कि पूर्व में भी छह बार कैलेंडर पर बापू की तस्वीर नहीं थी।
कानून का उल्लंघन नहीं हुआ और मैंने आपको छह ओकेजन्स गिनवाए जब ये पहले भी हुआ था। तो इसलिए ये जो भ्रामक स्थिति बताई जा रही है कि गांधी जी को रिप्लेस करने की कोशिश की गई, पहली बात ये बात नहीं है। एक तो गांधी जी को कोई रिप्लेस कर नहीं सकता।
चरखा और खादी आजादी की लड़ाई का प्रतीक है। राष्ट्रपिता ने इन्हीं प्रतीकों के सहारे आजादी के लिए आंदोलन छेड़ा था। प्रणब गोस्वामी के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, Rajya Sabha TV.
लोक लेखा समिति के अध्यक्ष के वी थॉमस के बयान को खारिज करते हुए समिति ने फैसला किया है कि नोटबंदी के मुद्दे पर प्रधानमंत्री को तलब नहीं किया जाएगा।
लोक लेखा समिति ने बयान जारी किया है कि मंत्रियों को उसके सामने नहीं बुलाया जा सकता है। मंत्रियों से सिर्फ अनौपचारिक रूप से चर्चा हो सकती है। वित्त समितियों से जुड़े नियमों पर लोकसभा स्पीकर के निर्देशों का हवाला देते हुए समिति ने कहा कि वो सलाह मशवरे या सबूत देने के लिए अपने सामने किसी भी मंत्री को तलब नहीं कर सकती, लेकिन अगर चेयरपर्सन को जरूरी लगता है तो वो मंत्री के साथ अनौपचारिक रूप से बात कर सकते हैं। कांग्रेस नेता और समिति के अध्यक्ष के वी थॉमस ने कहा था कि जरूरत होने पर नोटबंदी के मुद्दे पर प्रधानमंत्री को तलब किया जा सकता है, जिसकी समिति के बीजेपी सदस्यों ने जिसका विरोध किया और लोकसभा अध्यक्ष को खत लिखा था। एक फरवरी को पेश होने वाले आम बजट को रोकने वाली याचिका पर कल सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। कोर्ट ने याचिकाकर्ता से पूछा कि एक फरवरी को बजट पेश होने से किस कानून का उल्लंघन होगा। कोर्ट ने इसके लिए याचिकाकर्ता से दस्तावेज और कानूनी प्रावधान सौंपने को कहा है। मुख्य न्यायाधीश जे एस खेहर की अगुवाई वाली पीठ ने कहा कि हमारे हिसाब से किसी कानून का उल्लंघन नहीं हो रहा है। मामले की अगली सुनवाई 20 जनवरी को होगी। दिल्ली एनसीआर में 10 साल पुराने डीजल वाहनों पर लगा प्रतिबंध हटाने को लेकर केंद्र सरकार ने कल सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की। केंद्र की दलील है कि इससे गरीब तबके पर असर पड़ रहा है। अदालत ने अटॉर्नी जनरल से एनजीटी के आदेश को चुनौती देने वाली ऐसी ही एक दूसरी याचिका के बारे में पूछा। पीठ ने पूछा किस आधार पर वो याचिका खारिज की गई। एनजीटी ने राजधानी में बढ़ते प्रदूषण पर काबू पाने के इरादे से 26 नवंबर 2014 को फैसले में कहा था कि 15 साल पुराने डीजल और पेट्रोल वाहनों को दिल्ली की सड़कों पर चलाने की अनुमति नहीं होगी। इसके बाद अधिकरण ने 7 अप्रैल 2015 को आदेश में कहा कि 10 साल से ज्यादा पुराने किसी भी वाहन को दिल्ली में चलने की अनुमति नहीं होगी। एनडीए सरकार की महत्वाकांक्षी केन बेतवा नदी जोड़ो परियोजना पर इस साल काम शुरू हो जाएगा। जल संसाधन मंत्री उमा भारती ने कल इसका ऐलान किया। उन्होंने कहा कि परियोजना को लगभग सभी जरूरी मंजूरी मिल गई है। हालाँकि परियोजना को पर्यावरण मंत्रालय से आखिरी मंजूरी मिलना बाकी है। इस पर होने वाले खर्च का मामला भी जल्द सुलझ जाएगा। परियोजना पर करीब 9,400 करोड़ रुपए का खर्च आएगा और दोनों नदियों को जोड़ने में करीब सौ साल, नौ साल माफ कीजिएगा, नौ साल लगेंगे। ये देश की पहली नदी जोड़ो परियोजना है। इसका हिस्सा मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में पड़ता है। जलीकट्टू के समर्थन में कल तमिलनाडु में डीएमके ने जगह जगह विरोध प्रदर्शन किया। पार्टी ने के कार्यकारी अध्यक्ष स्टालिन की अगुवाई में हजारों लोग सड़कों पर उतरे। डीएमके ने इस मामले में अध्यादेश लाने की मांग की है। वहीं पेटा ने राष्ट्रपति से पाबंदी जारी रखने को लेकर गुहार लगाई है।
जल्लीकट्टू पर सुप्रीम कोर्ट के प्रतिबंध के विरोध में डीएमके ने शुक्रवार को राज्यव्यापी प्रदर्शन जारी रखा। पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष एम के स्टालिन ने ठोस कदम न उठा पाने के लिए राज्य और केंद्र सरकार की आलोचना भी की। स्टालिन ने कहा कि तमिलनाडु की परंपरा खतरे में है, इसे बचाने के लिए केंद्र सरकार को अध्यादेश लाना चाहिए।
திராவிட இயக்கங்கள் எல்லாம் அழிந்து போயிடும்.
என்று அவர் ஒரு வாழ்த்துச் செய்தியை சொல்லியிருக்கிறார்.
जलीकट्टू के समर्थकों की दलील है कि ये मामला विरासत का प्रतीक है।
We support for Jallikattu. So, so this is a part of our culture. So this is our heritage. So we, I, as a Tamil, I, I am supporting Jallikattu.
वहीं जानवरों के लिए काम करने वाली संस्था पेटा ने प्रतिबंध को सही फैसला करार दिया है।
हम बहुत खुश हैं इस जजमेंट से और हम यही चाहते हैं कि सरकार भी किसी भी तरीके के दबाव में आकर, तमिलनाडु सरकार के दबाव में आके, तमिलनाडु के लोगों के दबाव में आके किसी भी तरीके से इस खेल को दोबारा से ना चलाया जाए।
इस मामले में जल्द फैसला लाने की अर्जी को गुरुवार को अदालत ने खारिज कर दिया था। वहीं जलीकट्टू को जारी रखने वाली केंद्र की अधिसूचना पर फैसला सुरक्षित रखा है। जलीकट्टू यानी सांडों की दौड़ पर रोक के खिलाफ तमिलनाडु सरकार ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था। राज्य में पोंगल के त्योहार के दौरान जलीकट्टू खेल होता है, जिसमें सांडों को काबू किया जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने 2014 में इस पर रोक लगाई थी। Bureau report, Rajya Sabha TV.
खेल मंत्रालय ने भारतीय ओलंपिक संघ को फिर मान्यता दे दी है। सुरेश कलमाड़ी और अभय सिंह चौटाला को आजीवन अध्यक्ष के पद से हटाने के बाद ये फैसला हुआ है। मंत्रालय ने आईओए से कहा कि वो भविष्य में भी अपने फैसलों में पारदर्शिता बनाए रखे। संघ के अध्यक्ष एन रामचंद्रन ने इस फैसले का स्वागत किया है। कलमाड़ी और चौटाला को पिछले दिनों आजीवन अध्यक्ष बनाने का फैसला लिया गया था। दोनों पर भ्रष्टाचार के कई आरोप हैं। इसके बाद खेल मंत्रालय ने ओलंपिक संघ की मान्यता रद्द कर दी थी और उसे कारण बताओ नोटिस भेजा था। निर्यात में लगातार चौथे महीने बढ़ोतरी दर्ज की गई है। दिसंबर में निर्यात पांच दशमलव सात दो फीसदी की दर से बढ़कर तेईस दशमलव नौ अरब डॉलर रहा। पिछले साल इसी महीने में निर्यात बाईस दशमलव छह अरब डॉलर का था। दिसंबर में आयात भी शून्य दशमलव चार छह फीसदी बढ़कर चौंतीस दशमलव दो पांच अरब डॉलर पर पहुंच गया। वहीं व्यापार घाटा दस दशमलव तीन छह अरब डॉलर का रहा। अप्रैल से दिसंबर के बीच निर्यात में शून्य दशमलव सात पांच फीसदी की बढ़ोतरी दर्ज की गई और ये एक सौ अंठानवे दशमलव आठ अरब डॉलर रहा। अप्रैल से दिसंबर के बीच आयात सात दशमलव चार दो फीसदी घटकर दो सौ पिछहत्तर दशमलव तीन अरब डॉलर रहा। और अब बात मौसम की। उत्तर भारत में सर्दी का सितम अगले कुछ दिनों तक जारी रहेगा। मौसम विभाग ने आने वाले दिनों में और बर्फबारी की आशंका जताई है। वहीं मिजोरम की राजधानी आइजोल में ठंड ने सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। दिल्ली में भी तापमान तीन साल के न्यूनतम स्तर पर पहुंच गया है। कोहरे से यातायात बाधित हुआ है।
कश्मीर से शिमला तक बर्फ की चादर बिछी है। जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में जारी बर्फबारी लोगों के लिए आफत बन चुकी है। ज्यादातर इलाकों में पारा शून्य से नीचे चला गया है। हिमाचल प्रदेश के लाहौल के केलांग में पारा लुढ़क कर माइनस चौदह दशमलव आठ पर पहुंच गया। मौसम विभाग ने पश्चिम विक्षोभ की वजह से जम्मू कश्मीर, हिमाचल और उत्तराखंड में 15 से 17 जनवरी तक भारी बर्फबारी की आशंका जताई है।
इधर शिकारी देवी पहाड़ियों की ओर गए एनआईटी हमीरपुर के लापता छात्रों की तलाश जारी है। तलाशी अभियान में 40 सदस्यीय बचाव टीम के अलावा सेना के हेलीकॉप्टर लगाए गए हैं। गिरते पारे ने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। लोग अंगीठी और अलाव के सहारे ही दिन रात काट रहे हैं। शिमला में बिजली पानी की आपूर्ति बाधित होने से लोगों को खासी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है।
तापमान घट चुका है जिसकी वजह से न हीटर न कुछ नहीं जिसकी वजह से कोई भी लाइट लूट का उनका वो नहीं हो रहा है। पानी पानी जम गया है पानी पानी की दिक्कत हो रही है।
बर्फबारी की वजह से मैदानी इलाकों में हड्डियों को गलाने वाली ठंड पड़ रही है। बेघरों के लिए कड़ाके की ठंड कहर बनकर टूटी है। चाय की चुस्की और आग की तपन ही लोगों का सहारा है। हालाँकि दिल्ली के रैन बसेरे लोगों के लिए वरदान साबित हो रहे हैं।
ये एक सहारा मिल गया मतलब। जैसे डूबते को सहारा मिलता है वैसे ये एक सहारा मिलता है, नहीं तो रात भर पता नहीं कहाँ कहाँ घूमते रहते।
इधर राजधानी दिल्ली में तापमान दो डिग्री सेल्सियस तक पहुँच गया है। कड़ाके की ठंड के चलते दिल्ली के सरकारी स्कूलों की छुट्टियाँ 19 जनवरी तक बढ़ा दी गई हैं। कोहरे का असर रेल और हवाई यातायात पर भी पड़ा है। दिल्ली आने जाने वाली 25 ट्रेनें देरी से चल रही हैं, जबकि आठ का समय बदला गया है, जबकि दो ट्रेनों को रद्द करना पड़ा है। पंजाब हरियाणा के ज्यादातर इलाकों में पारा पाँच डिग्री सेल्सियस से नीचे चला गया है। राजस्थान के सीकर में पारा माइनस एक डिग्री दर्ज किया गया।
मतलब पिछले दिनों काफ़ी कम सर्दी थी, अभी मतलब दो चार दिन से काफ़ी सर्दी तेज पड़ने लग गई है, जो अभी काफ़ी बर्फ़ जमने लग गई है। अभी घर से निकलना मुश्किल हो जाता है।
मौसम विभाग ने आने वाले दिनों में भी कड़कड़ाती ठंड की आशंका जताई है। ऐसे में फिलहाल लोगों को ठंड से राहत मिलने के आसार कम हैं। Bureau report, Rajya Sabha TV.
उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी ने स्वास्थ्य जरूरतों के मद्देनजर क्लिनिकल हेल्थ की मूलभूत सुविधाओं और स्वास्थ्य मांगों के बीच संतुलन बनाए रखने पर जोर दिया। दिल्ली में आयोजित लिवर और बिलियरी संस्थान के चौथे दीक्षांत समारोह में उन्होंने ये बात कही। उपराष्ट्रपति ने इस दौरान लीवर ट्रांसप्लांट किए गए बच्चों को प्रमाण पत्र दिए। समारोह में दिल्ली के उपराज्यपाल अनिल बैजल, उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया और कई जानी मानी हस्तियों ने शिरकत की।
Expenditure on health, particularly public health, continues to be low. What is required is an increase in financial commitments both by the centre and the states towards public health concerns.
उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी ने कल Marwar Muslim educational and welfare society के प्रतिनिधिमंडल से मुलाकात की। इस दौरान उपराष्ट्रपति ने प्रतिनिधिमंडल से कई मुद्दों पर चर्चा की। आठ सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल ने उपराष्ट्रपति को मोमेंटो भेंट किया।
अमेरिका ने करीब 20 साल बाद सूडान को आर्थिक प्रतिबंधों में ढील देने का ऐलान किया है। राष्ट्रपति बराक ओबामा ने कल कांग्रेस को पत्र जारी करके इसका ऐलान किया। ओबामा के मुताबिक गृह युद्ध जैसी स्थिति को सुधारने की दिशा में सूडान सरकार के कदमों को देखते हुए ये फैसला लिया गया है। ओबामा ने कहा कि पिछले छह महीनों के दौरान सूडान में सैन्य आक्रामकता में जबरदस्त कमी आई है और इस वजह से हिंसा वाले इलाकों में शांति बहाल करने में मदद मिली है। इसके अलावा सूडान में मानवीय संकट को सुधारने का भी जिक्र किया गया है। साथ ही अमेरिका के साथ सहयोग में बढ़ोतरी पर भी ओबामा ने संतोष जताया है। सूडान सरकार ने अमेरिका के इस कदम का स्वागत किया है। सूडान में 2003 से गृह युद्ध चल रहा है। संयुक्त राष्ट्र के मुताबिक इस संघर्ष में करीब तीन लाख लोग मारे जा चुके हैं। देश में आज मकर संक्रांति का त्योहार मनाया जा रहा है। सुबह से ही लोग गंगा समेत दूसरी नदियों में आस्था की डुबकी लगा रहे हैं। एक दूसरे को तिल और गुड़ बांटकर रिश्तों में नई मिठास घोल रहे हैं। ये त्योहार फसलों की कटाई के बाद मनाया जाता है। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने इस मौके पर देशवासियों को बधाई दी है। हिंदी साहित्य के महान कवि और उपन्यासकार जयशंकर प्रसाद की आज पुण्यतिथि है। 30 जनवरी अठारह सौ नवासी को वाराणसी में जन्मे जयशंकर प्रसाद को लिखने की कला में महारत हासिल थी। बहुमुखी प्रतिभा के धनी जयशंकर ने कविता, उपन्यास और नाटक के साथ ही निबंध भी लिखे। चित्राधार, कामायनी, आंसू, लहर, झरना, एक घूंट, विशाख, अजातशत्रु उनकी शानदार रचनाएं हैं। उन्होंने सज्जन, कल्याणी, परिणय, प्रायश्चित, राज्यश्री, विशाख, कामना जैसे बेहतरीन नाटक भी लिखे। आज की तारीख में उन्होंने दुनिया को अलविदा कहा था। और अब आखिर में हेडलाइंस। बीएसएफ जवान के वीडियो पर गृह मंत्रालय ने पीएमओ को सौंपी रिपोर्ट। खराब खाने की शिकायत को किया खारिज। जवानों के लिए इकतीस जनवरी तक हेल्पलाइन सेवा। कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी के खिलाफ चुनाव आयोग पहुंची बीजेपी। धर्म के नाम पर वोट मांगने का आरोप। जनवेदना सम्मेलन में दिए बयान पर कार्रवाई की मांग। समाजवादी पार्टी के चुनाव चिन्ह पर फैसला सुरक्षित। साइकिल पर पांच घंटे चुनाव आयोग में सुनवाई। दोनों पक्षों ने पेश की दलीलें। प्रधानमंत्री को समन नहीं कर सकती लोकलेखा समिति। अध्यक्ष के बयान को सदस्यों ने किया खारिज, कहा जवाब की बाध्यता नहीं।
10 मार्च से होंगी आईसीएसई की दसवीं की परीक्षा, चुनाव के मद्देनजर तारीखों में बदलाव, 30 जनवरी से आईएससी की बारहवीं की परीक्षा। और फिलहाल खबरों में इतना ही, आगे देखिए देश देशांतर। नमस्कार।